हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूँ सभी फिट होंगे। प्यारे स्टूडेंट, आज के वीडियो में हम लोग जो हमारा एक्सरसाइज चल रहा है 11.2 ना, इसका क्वेश्चन नंबर 6 और उससे आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। लास्ट वीडियो मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 5 तक सॉल्व करना अच्छे से सिखा दिया है, तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे जरूर देख लीजिएगा। वहाँ पर मैंने जो आपको एक्सटीरियर एंगल वाला जो मैंने आपको रूल समझाया है ना, वो आगे के वीडियोज़ में यानी कि आगे क्वेश्चन में जो है यूज़ होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 को। बाकी प्रीवियस वीडियोज़ की लिंक आपको हमेशा की तरह आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर 6 में हमसे बोला जा रहा है कि हमारे पास जो फिगर बना हुआ है 11.35, इसमें AC perpendicular है CE के ऊपर। ये वाले लाइन इसके ऊपर परपेंडिकुलर है, यानी कि यहाँ पर जो एंगल दिख रहा है ना आपको डब्बा टाइप से, वो 90 डिग्री का होगा। परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री वाला एंगल बना रहा होगा। साथ ही साथ हमको एंगल ए बी और सी जो है, ये वाला एंगल, ये अंदर एंगल और यहाँ पर जो अंदर एंगल है, इन तीनों का रेशियो दिया हुआ है 3, 2 और 1। और हमको बोल रहा है कि ECD का वैल्यू, इधर वाला जो बाहर वाला एंगल है ना, इसका वैल्यू पता कीजिए। तो अगर अपने को ये सी वाला वैल्यू पता चल गया ना, तो यहाँ पर ये तो पहले से पता है, तो दो एंगल हमारे पता चल जाएगा, तो तीसरा वाला भी ऑटोमेटिक निकल जाएगा क्योंकि स्ट्रेट लाइन में बने हुए एंगल है। तो हम लोग क्या करेंगे कि जो हमको नंबर्स दिए हुए हैं, रेशियो जो दिए हुए हैं, मैंने आपको हमेशा सिखाया कि रेशियो को आप लोग एक्स मान करके सॉल्व करो तो फटाफट सॉल्व हो जाता है। ये मैं कॉपी में इसको सॉल्व करना आपको सिखाता हूँ। तो देखो अपने को ये गिवन है, एंगल ए, एंगल बी और angle C equal to 1:2:3 है। हम लोग इसको 1x, इसको 2x, इसको 3x मान लेंगे। हम लोग लेट करके इस टाइप से लिखेंगे, let angle A equal to 1x, angle B equal to हमारा 2x and angle C जो है हमारे पास वो 3x है। अब हम लोग जानते हैं कि किसी भी ट्रायंगल के अंदर जब हम लोग तीनों एंगल की बात करते हैं तो इन तीनों का जो सम होता है 180 डिग्री होता है। तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि इन ट्रायंगल ABC हमारा एंगल ए में अगर एंगल बी को प्लस किया जाए और उसमें अगर एंगल नंबर सी को प्लस किया जाए तो तीनों का सम 180 डिग्री होगा। ये हमारा एंगल सम प्रॉपर्टी है ट्रायंगल का, तो इसको आप लोग ऐसे लिख सकते हो एंगल सम प्रॉपर्टी। ओके, अब इसके बाद हम लोग यहाँ से x की वैल्यू निकालेंगे तो तीनों एंगल निकल जाएगा। ये हमारे पास 1x हो गया, ये 2x हो गया और ये हमारा 3x हो गया। इक्वल टू साइड में 180 आ गया, तो 3 2 5 और 1 6x equal to 180 हो गया। हमको x की वैल्यू चाहिए तो 6 को ट्रांसफर कर देंगे तो x equal to 180 divide by 6 हो जाएगा, क्योंकि इधर मल्टीप्लाई में था। तो x का जो वैल्यू यहाँ से 6 3 जा 18 होता है, तो यानी कि 30 डिग्री निकल जाएगा। तो x अगर हमारे पास 30 है तो इसका मतलब कि आप लोग इसे तो नीचे लिखोगे है ना, या फिर चलो मैं नीचे ही लिख देता हूँ, उतना फालतू में थोड़ा सा पेज बचाने के चक्कर में आपको कन्फ्यूजन हो जाएगा बाद में। तो एंगल 1 जो है हमारे पास, यानी पहला जो एंगल ए है वो 1x था, यानी कि 1 मल्टीप्लाई 30 हो जाएगा, इक्वल टू 30 डिग्री का हो गया। एंगल बी जो है हमारे पास वो 2x था, यानी कि ये हमारा 2 मल्टीप्लाई 30 हो जाएगा, तो ये हमारा 60 डिग्री आ गया। और एंगल सी जो है हमारे पास वो 3x है, तो ये हमारा 3 मल्टीप्लाई 30 यानी कि 90 हो जाएगा। तो इस तरीके से हमको तीनों एंगल पता चल गया है ना। वैसे तो अपने को एंगल बी का जरूरत नहीं है, हम लोग को मेन एंगल सी का जरूरत है। ये वाला हमारा 90 डिग्री का निकल गया, यहाँ पर भी हमारे पास 90 डिग्री का है, ठीक है। और हम लोग क्या जानते हैं कि अगर हमारा, लेकिन एक सेकेंड यार, कुछ तो गड़बड़ है यार, ये 90 डिग्री कहाँ से आ गया, ये 90 डिग्री कहाँ से आ गया अरे बाबा। ABC का वैल्यू पता चल गया, ये राइट एंगल था, ठीक है। ये अगर 90 है और ये भी 90 है तो हमारा तो 180 इसने हो गई है भैया, जबकि हमारा कंप्लीट मिला करके 180 होना चाहिए ना। तो कुछ तो कहीं पे गड़बड़ हुआ है बबुआ, क्या गड़बड़ हुआ है रुको तो एक बार चेक करता हूँ मैं। अच्छा, गड़बड़ हुआ है मेरे क्वेश्चन पढ़ने में। क्वेश्चन में हमको दिया होता है एंगल ए बी और सी जो है हमारे पास वो 3, 2 और 1 के रेशियो में, यानी कि ये 3 है, बीच वाला तो 2 है और लास्ट वाला 1 है, इस तरीके से हमको दिया हुआ है। मैं इसको 1 2 3 फटाफट में हड़बड़ी में लिख दिया था। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा 30 डिग्री निकला है ये एक्चुअल में एंगल सी निकला है। उसी तरीके से एंगल बी तो 60 ही निकलेगा और ये जो 90 डिग्री निकला है ये एंगल ए निकला है, क्योंकि एंगल ए जो है वो हमारे पास 3x है। तो बाकी बनेगा सेम टू सेम, कुछ गड़बड़ बाकी नहीं हुआ है, बस यहाँ लिखने में मेरा गड़बड़ हुआ था। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये हमारे पास 30 डिग्री आ गया, तो अब बिल्कुल सही चल रहा है। 30 और 90 हमारे पास ए हो जाएगा 120। तो अब हम लोग लिखेंगे नाउ हमारा जो एंगल सी है उसमें अगर अपन प्लस करते हैं एंगल ACE को जो कि 90 डिग्री पहले से है, और उसमें प्लस करते हैं अगर अपन एंगल ECD को जिसके बारे में हमसे पूछा गया है, तो तीनों का सम 180 डिग्री आएगा, क्योंकि ये हमारे स्ट्रेट लाइन में बन रहे हैं। तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो कि एंगल्स ऑन स्ट्रेट लाइन, ठीक है। इस तरीके से इसको लिख करके आप कंप्लीट कर सकते हो। लीनियर पेयर भी लिख सकते हो, लेकिन लीनियर पेयर में दो एंगल ज़्यादा टीचर बोलते हैं कि दो एंगल को लीनियर पेयर लिखो और दो से ज़्यादा है तो उसको इस तरीके से लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास ये सी का वैल्यू हमने कितना निकाल लिया, 30 डिग्री निकाल लिया। इसका वैल्यू पहले से हमको 90 दिया ही हुआ था, प्लस में हमको ECD का वैल्यू तो चाहिए, और इक्वल के उस साइड में हमारे पास 180 हो जाएगा। तो ये बन गया हमारा 120, इसको उधर ट्रांसफर कर देते हैं तो हमारे पास ई सी और डी इक्वल टू हो जाएगा 180 माइनस में 120, तो एंगल जो हमारा ECD है ये यहाँ से निकल जाएगा 60 डिग्री का। तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। और एग्जाम में आप लोग मेरी तरह से ये फालतू वाली एकदम बच्चों वाली हरकत बिल्कुल मत कीजिएगा। वैसे तो आप बच्चे आप और मैंने हरकत कर दिया, ये सब गड़बड़ आपसे नहीं होना चाहिए ना, ये सब हम आराम से लिखिएगा क्वेश्चन देख देख करके। मैं एक बार क्वेश्चन देखता हूँ फिर बुक को हटा देता हूँ तो दोबारा बुक की तरफ ध्यान ही नहीं देता हूँ। और मैंने वहाँ पर ध्यान दिया था कि 1 2 3 है, मैं ध्यान से उतर गया था कि 3 2 1 है। चलो कोई बात नहीं, होते रहता है ये सब गलतियाँ, बड़े बड़े वीडियोज़ में छोटी छोटी गलतियाँ होंगी। हम लोग आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें क्या बोल रहा है भैया क्वेश्चन नंबर 7 में, इसमें ये वाले फिगर की बात कर रहा है, बोल रहा है कि AB और DE parallel line है, ये वाला और ये पैरेलल लाइन है, बहुत अच्छी बात है। हमको ACD find करना है, कहाँ पर बन रहा है ACD, यानी कि यहाँ पर जो एंगल बना है ये फाइंड करना है। आइए फाइंड करते हैं फटाफट। तो देखो इस टाइप से क्वेश्चन को बनाने के वैसे तो बहुत सारे मेथड हो सकते हैं, जैसे कि आप लोग इसमें यहाँ पर कंस्ट्रक्शन भी कर सकते हो, फिर उसके बाद एंगल्स को फाइंड कर सकते हो, है ना, पैरेलल लाइन बना करके। लेकिन मैं आपको एकदम ईजी तरीका बताता हूँ। हमसे क्या बोला है कि AB और DE parallel बोला है ना, तो आप लोग लिख लो यहाँ पर AB and DE are parallel, okay. अब अगर ये पैरेलल है तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा ये लाइन और ये लाइन ऐसे चल रहा था। अगर मैं इसको ट्रांसवर्सल ले लेता हूँ, इस BD को अगर मैं ट्रांसवर्सल ले लेता हूँ, आप यहाँ पे लिख लो कि and BD is transversal, okay, transversal. तो अगर ये हमारा ट्रांसवर्सल है तो it means हमारा यहाँ पर जो एंगल बनेगा और यहाँ पर जो एंगल बनेगा, ये दोनों आपस में क्या है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। देखो ना, दो पैरेलल लाइन है, ऐसे ट्रांसवर्सल जाता है तो ये वाला एंगल और ये एंगल क्या होता है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल आता है। तो ये एंगल और ये एंगल क्या होगा, आपस में इक्वल हो जाएगा। इसका मतलब कि हमारा एंगल बी जो होगा वो इक्वल होगा हमारे एंगल डी के, और दोनों जो होंगे हमारे पास 40 डिग्री के हो जाएंगे। यानी ये वाला हमारे पास कितना निकल गया, 40 डिग्री के निकल गया। और क्यों हुआ, तो यहाँ पर आप लोग इसका वजह भी बता दोगे कि अल्टरनेट हमारा ये इंटीरियर एंगल्स है, ठीक है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। तो अब यहाँ से हमारा बी का वैल्यू निकल गया ना। अब आप लोग ये सी का वैल्यू निकालो, यानी ए सी बी जो यहाँ पर सी में तो बहुत सारे एंगल बन रहे हैं, तो इस वाले का निकालना है, तो ए सी बी इसका नाम दे देता हूँ। तो ये निकालेंगे हम लोग एंगल सम प्रॉपर्टी से, तो हम लोग लिखेंगे angle A plus angle B plus में एंगल ए सी बी, यानी कि जो सी में बन रहा है, इन तीनों का जो सम होगा हमारे पास 180 डिग्री होगा, ये तो पता ही है। ए का वैल्यू हमको दिया हुआ है पहले से 30, बी का वैल्यू हमने 40 निकाल लिया, और जो ए सी बी है उसका वैल्यू अपने को निकालना है। अगर वो निकल गया तो पूरा निकल जाएगा। इक्वल के उस साइड में 180 आ गया तो ये हो जाएगा 70, 70 उधर ट्रांसफर कर देंगे तो हमारा ए सी बी इक्वल टू हो जाएगा 180 माइनस 70, और 180 में से 70 माइनस होगा तो ए सी बी जो है वो हमारे पास 110 डिग्री निकल करके आ जाएगा। अभी हमारा ए सी बी निकला है ना, ये और निकला है, हमको तो ये निकालना था, तो बस सिंपल है, ये हमारा सीधा लाइन चल रहा था ना, ये जो ट्रांसवर्सल वाला काम करता है सीधा था, तो उसमें एक ये एंगल बन रहा है और एक ये एंगल बन रहा है, इन दोनों का जो सम होगा 180 डिग्री होगा। तो बस यहाँ पर आप लोग लिख दो कि हमारा जो एंगल नाउ हमारा जो एंगल हमने निकाला है अभी ACB, उसमें अगर अपन प्लस करते हैं हमारे एंगल ACD को, जो कि क्वेश्चन में निकालने के लिए बोला है, तो दोनों का सम 180 होगा, क्योंकि दोनों एकदम सीधी लाइन पे बन रहे हैं, जिसको हम लोग लीनियर पेयर के नाम से जानते हैं। तो यहाँ से हमारे पास ACB का जो वैल्यू है 110 है, तो 110 लिखो प्लस में ACD लिखो, इक्वल को साइड में 180 कर दो। अब इसको इधर ट्रांसफर कर दोगे तो ACD equal to हो जाएगा 180 माइनस में 110, और ACD हमारा निकल करके आ जाएगा यहाँ से 70 डिग्री। तो इस तरीके से आप एकदम ईजिली इसको सॉल्व कर सकते हो। बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर रखो, सारे क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन बनाते हैं। सो जब अगला क्वेश्चन आने वाला है वो लॉट्स से आने वाले हैं। लॉट्स यानी कि लोअर ऑर्डर थिंकिंग स्किल वाले हमारे पास जो क्वेश्चन होते हैं, इसमें हमसे बोल रहा है कि एक ट्रायंगल ABC है, इसमें जो इंटरनल बाइसेक्टर है हमारे एंगल B और C का, वो P पे जाकर के मिल रहे हैं, और जो एक्सटर्नल बाइसेक्टर है एंगल B और C का, वो Q में जाकर के मिल रहे हैं। हमको ये प्रूव करना है कि जो दो एंगल बनेंगे उन दोनों का सम 180 डिग्री होगा, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल। ऐसे नॉर्मली आपको समझ में नहीं आएगा जब तक डायग्राम नहीं देखोगे। आइए मैं इसका डायग्राम बना के आपको समझाता हूँ। सो यहाँ पर हमने एक थ्योरम लिख लिया है जो कि आपके बुक के पेज नंबर 230 पे दिया हुआ है, लेकिन इस थ्योरम को समझने से पहले मैं आपको इसको डिटेल में समझाता हूँ। कभी भी क्या होता है ना कि अगर हमारे पास कोई भी एक ट्रायंगल है इस तरीके से, तो इसके जो ये नीचे वाले एंगल्स हैं, ये एंगल और ये एंगल, अगर इसके बाइसेक्टर किसी पॉइंट पे जाकर के मिल रहे हैं, जैसे कि इसका मैं बाइसेक्टर बनाता हूँ वो यहाँ तक गया, और इसका बाइसेक्टर बनाता हूँ यहाँ तक गया, <clears throat> इसको मैं एंगल ए, बी और सी नाम दे देता हूँ, और जहाँ पर ये मिल रहा है उसका नाम मैं P दे देता हूँ, क्योंकि क्वेश्चन में हमसे वही बोला था ना कि जो बाइसेक्टर है इंटरनल बाइसेक्टर वो P पे मिल रहे हैं, तो मैं यहाँ पर इसका नाम P दे दिया हूँ। तो अकॉर्डिंग टू थ्योरम, जिसे हम लोग कोरोलरी के नाम से भी जानते हैं, एक तरह से ये थ्योरम ही होता है। आप पेज नंबर 230 में अगर देखना चाहो तो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पर जो आपने थ्योरम पढ़ा हुआ है ना, ये एंगल सम प्रॉपर्टी वाला थ्योरम, उसी से निष्कर्ष निकला हुआ है, इसी को कोरोलरी कहा जाता है। और इसके अकॉर्डिंग वही चीज़ होता है कि हमारे पास जो BOC जो हमारा बीच में जो एंगल बनता है ना, वो होता है 90 प्लस में हाफ ऑफ एंगल A, यानी कि यहाँ पर जो एंगल बनेगा, ये वाला जो हमारा एंगल बनेगा, ये 90 डिग्री और प्लस में एंगल ए के आधा के बराबर होगा, यानी 90 डिग्री प्लस में हाफ ऑफ एंगल ए करेंगे ना तो हमारा ये वाला एंगल निकल करके आएगा। ऐसा हमसे इस कॉलरी में यानी कि इस थ्योरम में हमसे कहा गया था। ओके, तो यहाँ पर हम लोग उसी चीज़ को डायरेक्ट लिखेंगे, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, डायरेक्ट लिख देंगे कि हम जानते हैं कि जब बाइसेक्टर जब हमारा एंगल ABC का और ACB का हमारा P पे जाकर के मिलता है, वहाँ पर O लिखा हुआ था, हम लोग यहाँ पर P लिखेंगे क्योंकि क्वेश्चन में हमसे P बोला गया था। तो क्या होता है कि हमारे पास जो BPC angle बनता है, ये जो एंगल बनता है वो 90 प्लस में हाफ ऑफ एंगल ए होता है। इसको आप लोग इक्वेशन नंबर 1 मान लो। अब हमसे क्या बोला था कि इसी का जो हमारा एक्सटर्नल है, एंगल बी का और एंगल सी का एक्सटर्नल हम लोग बना लेते हैं। चलो, तो यहाँ पर मैं इसको ऐसे बाहर ले जाता हूँ तो हमारा एक्सटर्नल बन जाएगा, ये वाला एंगल एक्सटर्नल एंगल बन गया एंगल बी का। उस तरीके से सी के लिए भी मैं इसको बाहर ले जाता हूँ तो ये जो हमारा एंगल बन गया वो सी के लिए एक्सटर्नल एंगल बन गया। इस तरीके से हम लोग एक्सटर्नल किधर भी ले सकते हैं, जैसे मैंने पहले बताया है। तो अगर हम लोग इसका बाइसेक्टर अब करते हैं, यानी कि अगर मैं यहाँ से बाइसेक्टर बनाऊँ एंगल बी का, एक्सटर्नल एंगल का अगर मैं बाइसेक्टर लूँ और एंगल सी का अगर मैं बाइसेक्टर लूँ, तो यहाँ पर जो हमारा एंगल बनेगा ना वो क्या होगा, 90 minus half of angle A हो जाएगा। यानी कि एकदम सेम टू सेम हमारा ये थ्योरम वर्क करता है, बस यहाँ पर जो एंगल होता है वो माइनस के साइन के साथ हो जाता है। यानी कि अगर ये क्यू में बन रहा है, जिससे हमको क्वेश्चन में बोला था ना कि जो एक्सटर्नल एंगल है वो बाइसेक्ट हो रहे हैं, कहाँ पर बाइसेक्ट हो रहे हैं भैया, तो वो क्यू में जाकर के, यानी कि बाइसेक्ट होने के बाद जो कट हो रहे हैं वो क्यू में कट हो रहे हैं। तो इसका मतलब कि ये हमारे पास इसका नाम BQC हो गया, और ये जो BQC है यहाँ पर आप लोग ऑल्सो करके लिखोगे, ऑल्सो हमारा एंगल जो BQC है ये क्या हो जाएगा, ये हो जाता है हमारा 90 माइनस में हाफ ऑफ एंगल ए। ये भी एकदम सेम थ्योरम है, ध्यान रखना कि जब हमारा अंदर में बनता है यानी कि मेन एंगल को जब बाइसेक्ट करता है तब प्लस कर देना है, और एक्सटर्नल एंगल का जब बाइसेक्टर करते हैं तब उस समय में आपको माइनस कर देना है। बस ये थ्योरम अगर आपको याद रहेगा तो ये क्वेश्चन फट से बन जाएगा, फिर ज़्यादा आप लोग को इसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ओके, तो इसको हम लोग इक्वेशन नंबर 2 ले लेते हैं। अब हम लोग इन दोनों को ऐड कर लेते हैं, यहाँ पर आप लिख दो ऐड इक्वेशन 1 एंड 2, क्योंकि हमसे क्वेश्चन में ऐड करके तो बोला था ना BPC और BQC का वैल्यू, तो add equation 1 and equation number 2। तो हमारा लेफ्ट वाला ऐड हो जाएगा, हमारा एंगल BPC में ऐड हो जाएगा हमारा एंगल BQC, और राइट वाला भी ऐड हो जाएगा, यानी कि 90 डिग्री प्लस में हमारा हाफ ऑफ एंगल ए और फिर प्लस में 90 डिग्री और माइनस में half of angle A, sorry minus के साइन के साथ हाफ ऑफ एंगल ए, ये वाला मैंने यहाँ पर उतार लिया। तो ये प्लस वाला हाफ ऑफ एंगल ए और माइनस वाला हाफ ऑफ एंगल ए खत्म हो जाएगा आपस में, 90 और 90 हमारा 180 हो जाएगा। तो ये बन गया हमारा BPC plus में BQC equal to हमारे पास 180। तो एकदम फट से अगर आपको बनाना है तो ये कॉलरी को जो हमारे पास जो थ्योरम दिया हुआ वो थोड़ा सा याद रखना। वैसे तो ये क्वेश्चन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी याद रखना क्योंकि बुक में दिया हुआ है तो मे बी क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 8 भी कंप्लीट। चलिए जो अगला क्वेश्चन उसे बना लेते हैं। सो नाइन्थ वाले क्वेश्चन में हमसे बोल रहा है कि बस आपको x का वैल्यू निकालना है। x कहाँ पर बना हुआ है, तो यहाँ पर बना हुआ है। 11.37 वाले फिगर को देखिए, जो x दिख रहा है उसका वैल्यू निकालिए, फटाफट एकदम बनेगा, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है। आइए बताता हूँ कैसे बनाना है।
तो देखो ये हमारा डायग्राम है, यहाँ पर x बन रहा है। तो ये जो एंगल है किसी से भी अलग, एकदम क्या कर सकते हो, डायरेक्ट कनेक्टेड नहीं है। अगर आप देखोगे कि इससे कनेक्ट कर लूँ तो भी कनेक्ट नहीं हो रहा है, क्योंकि हमारे पास कुछ पैरेलल वगैरह तो बोला नहीं है, ना ही इससे ये कनेक्ट हो रहा है डायरेक्ट। तो अब क्या कर सकते हैं ऐसे कंडीशन में हम लोग कुछ कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा कंस्ट्रक्शन करना है आपको, चाहे तो आप इसको इधर बढ़ा दो, चाहे तो आप इसको इधर बढ़ा दो। मैं जैसे मान लो मैं इसको इधर बढ़ा देता हूँ, सीधा मेरे को आसान बनेगा लाइन बनाना। तो ये मैंने इसको ऐसे बना दिया। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा कि मैंने क्या क्या कंस्ट्रक्शन किया है, कंस्ट्रक्शन या फिर ड्रॉ लिख सकते हो आप लोग। हमने क्या किया, ए यहाँ से लेकर के AD जो था उसको प्रोड्यूस कर दिया, और इस वाले पॉइंट का कुछ भी नाम दे दो, डी तक हो चुका है ना, तो मैं इसका नाम ई दे देता हूँ। तो हम लिखेंगे प्रोड्यूस AD to E, हमने AD को ई तक प्रोड्यूस कर दिया। अब हमारे पास ये एक ट्रायंगल बन गया है ना। अब आप ध्यान दोगे तो ये जो हमारा एंगल है ये क्या है, इस वाले छोटे वाले ट्रायंगल का जिसका नाम CDE है, इस वाले ट्रायंगल में अगर हम लोग ध्यान से देखें तो ये जो होगा हमारे पास एक्सटीरियर एंगल का काम करेगा। और एक्सटीरियर एंगल हम लोग जानते हैं कि हमारे दो अपोजिट साइड के जो इंटीरियर एंगल होते हैं उसके सम के बराबर होता है। तो मेन हम लोग को क्या करना है, अब इसका वैल्यू निकालना। अगर इसका वैल्यू निकल गया तो इन दोनों का जो सम होगा वो इसका वैल्यू हो जाएगा। तो अब जल्दी से हम लोग इसको फाइंड करते हैं। कैसे फाइंड करेंगे, तो भैया हमारे पास इस वाले ट्रायंगल में ये दो एंगल दिया हुआ है, हम लोग इस वाले एंगल को निकाल लेंगे तो ये एंगल ऑटोमेटिकली निकल जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग लिखो इन ट्रायंगल, हमारा जो ट्रायंगल ए बी और ई बना हुआ है, इसमें angle A plus angle B और प्लस एंगल ई में अगर अपन करते हैं, ठीक है, या फिर इसका नाम मैं AEB रख देता हूँ ना, ताकि हम लोग देखो एंगल ई में दोनों एंगल बना हुआ है, तो इसको भी एंगल ई बोलूँगा, इसको भी एंगल ई बोलूँगा तो कंफ्यूज हो जाओगे। तो यहाँ पर इसको AEB रख देता हूँ इसका नाम। तो तीनों का जो सम होगा 180 डिग्री होगा हमारा एंगल सम प्रॉपर्टी से, ये तो सभी को पता है एंगल सम वाला प्रॉपर्टी। अब यहाँ से हमारा एंगल ए जो है 35 दिया हुआ है, एंगल बी जो है 45 दिया हुआ है, इसका वैल्यू अपने को निकालना है AEB का, इक्वल टू उस साइड में हमारा 180 है। तो ये हो जाएगा हमारे पास 45 35 80, 80 को उधर ट्रांसफर कर दो तो हमारा AEB जो होगा वो हो जाएगा 180 माइनस में 80, तो इक्वल टू हो गया हमारे पास 100 AEB का वैल्यू। तो AB equal to 100 लिख लो आप लोग। अब AEB का वैल्यू अगर निकल गया तो अपन इधर वाला निकाल लेते हैं जिसका नाम अपन AEC रख देते हैं, या फिर DEC रख दो आप लोग इसका नाम। तो हम लोग लिखेंगे नाउ हमारे पास जो एंगल AEB निकला है उसमें अगर अपन प्लस कर दें एंगल DEC को, तो ये दोनों का सम भी 180 डिग्री होगा। और क्यों होगा भैया, तो ये दोनों आपस में लीनियर पेयर हैं, एक सीधी लाइन पे बनने वाले एंगल हैं, तो इसका वैल्यू हमने 100 निकाल ही लिया है। तो यहाँ से हमारा DEC फट से निकल जाएगा। देखो कैसे निकलेगा, इसको इधर ट्रांसफर कर दो तो DEC equal to हो जाएगा 180 माइनस में 100। सो हमारा जो DEC है वो यहाँ से निकल गया कितना डिग्री का, 80 डिग्री का, ठीक है। तो DEC का वैल्यू निकल गया। अब हम लोग जानते हैं कि ये जो हमारा है वो एक्सटीरियर एंगल है। मेरे हाथ में इतना ज़्यादा पसीना कहाँ से आ रहा है, पेन फिसल रहा है बहुत ज़्यादा। तो हम लोग लिखेंगे इसमें कि इन ट्रायंगल इन ट्रायंगल DEC, जो हमारा छोटा वाला ट्रायंगल DEC है, x is exterior angle, ठीक है, x जो है वो एक्सटीरियर का लिख रहा हूँ मैं, एंगल है। बहुत पेन फिसल रहा है भाई, इस पेन, ये पेन सब नहीं लिखने बनेगा, गर्मी के दिन में इससे नहीं बनता लिखने। तो हमारे पास अगर ये एक्सटीरियर एंगल है, यहाँ पर TE होता है, है ना, तो एक्सटीरियर TE होता है, हाँ TE ही होता है। तो हमारे पास जो x होगा एक्सटीरियर एंगल होगा, और हम लोग जानते हैं कि एक्सटीरियर एंगल का जो प्रॉपर्टी है उसके अकॉर्डिंग जो x होगा वो इक्वल हो जाएगा हमारे एंगल DEC के प्लस में हमारे एंगल DCE के। समझ में आया ना मैंने क्या लिखा है, ये जो x है वो DEC यानी ये वाला एंगल और DCE यानी कि ये वाला एंगल, तो इन दोनों के सम के बराबर हो जाएगा हमारा angle x। Exterior angle property यहाँ पे लगा दिया हमने, शुरू में लिख दिया ये चीज़, तो अलग से लिखने की भी जरूरत नहीं है। तो यहाँ से x का जो वैल्यू होगा, इसका वैल्यू हमने 80 निकाल ही लिया है, इसका वैल्यू पहले से 50 दिया हुआ है, तो x equal to हो जाएगा 130 डिग्री। खेल खत्म। चलिए मैं पेन बदलता हूँ थोड़ा सा, नहीं तो इतनी गंदी राइटिंग में लिखूंगा ना तो आप एकदम कन्फ्यूज हो जाओगे सर का लिख रहे हैं। तो देखो जो अगला क्वेश्चन है ना, इसमें हमसे क्या बोल रहा है कि जो हमारा फिगर है 11.38 ये वाला, इसमें जो AB है, AB कौन सी लाइन भैया, तो ये वाली लाइन, ये डिवाइड कर रहा है DAC को, जो एंगल हमारा बड़ा सा यहाँ पे बना हुआ है ना DAC में, ये बड़ा सा एंगल, इसको दो पार्ट में डिवाइड कर रहा है। दोनों का रेशियो दिया हुआ है 1 और 3 रेशियो दिया है, ये वाला का और ये वाला रेशियो जो है 1 और 3 है। हमसे बोल रहा है कि AB और DB भी इक्वल है, यानी ये साइड और ये साइड इक्वल है। तो हम लोग क्या जानते हैं, अगर दो साइड्स इक्वल है तो उसके अपोजिट के जो एंगल्स होंगे वो भी इक्वल होंगे, यानी ये एंगल और ये एंगल तो आपस में इक्वल हो गया ऑटोमेटिकली। अब हमसे बोल रहा है determine the value of x, यहाँ भी जो एक्स है बबुआ उसका वैल्यू निकालना है। कैसे निकालेंगे आइए मैं आपको समझा देता हूँ। तो यहाँ पर हमने डायग्राम बना लिया है। जैसे कि मैंने आपको शुरू में ही कहा कि हमारा ये एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल होगा क्योंकि AB और DB equal दिया हुआ है। तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि given AB is equal to हमारा DB, और AB और DB equal है, इसलिए हमारा जो एंगल ये वाला बनेगा जिसका नाम DAB होगा, ये छोटा वाला एंगल, एंगल DAB वो इक्वल होगा हमारे इस वाले एंगल की जिसका नाम ADB रख सकते हैं, फिर एंगल DB रख सकते हैं शॉर्टकट में, is equal to angle D मैं शॉर्टकट में लिख देता हूँ क्योंकि यहाँ पर तो एक ही एंगल बन रहा है तो इसका पूरा नाम लिखने की जरूरत नहीं है। अब हम लोग को क्या करना है ना बबुआ, सबसे पहले तो देखना है कि ये जो हमारा कंप्लीट एंगल है इसका वैल्यू कितना होगा। जो हमारा DAB पूरा निकला हुआ है इसका वैल्यू निकालेंगे। फिर हम लोग को जो रेशियो दिया हुआ है वो तो ध्यान में रखना ही कि हमारा 1 और 3 का रेशियो दिया हुआ है पहले से। तो हम लोग देखो यहाँ पर अगर अपन देखें तो ये अगर एक सीधी लाइन लेते हैं तो उसमें ही तो ये एंगल और ये एंगल और ये एंगल सब मिल करके बन रहा है ना, तो इन तीनों एंगल का जो सम होगा वो कितना होगा, 180 डिग्री होगा। तो हम लोग इसको ऐसे लिखेंगे कि एंगल DAB उसमें प्लस कर दो, या फिर आप इसको पूरा नाम दे दो, DAB नाम ही मत दो, इसका DAC नाम दे दो, ये कंप्लीट एंगल पहले निकाल लेते हैं, ठीक है। तो DAC plus में हमारा CAE, angle CAE जो पहले से दिया हुआ है, इन दोनों का जो सम होगा 180 डिग्री होगा, क्योंकि दोनों आपस में क्या भैया लीनियर पेयर है। ओके, लीनियर पेयर समझ में आया ना, कौन सा एंगल लिखा है मैंने, DAC मतलब ये पूरा यहाँ से यहाँ तक, ओके, और ये वाला यहाँ से यहाँ तक, तो ये हमारे पास दोनों का जो सम होगा 180 होगा लीनियर पेयर से। इसका वैल्यू अपने को 108 दिया हुआ है, 108 को उधर ट्रांसफर करेंगे तो हमारा DAC का वैल्यू हो जाएगा 180 माइनस में 108, तो यहाँ से 80 में से 8 माइनस होगा 72 आ जाएगा, यानी कि DAC जो है हमारा एंगल ना वो हमारा 72 डिग्री का है। ये समझ में आ गया, यानी जो कंप्लीट एंगल ये बड़ा वाला वो हमारा 72 डिग्री का है। नाउ हमसे ये बोला गया था कि हमारा ये वाली जो लाइन है BH नाम की जो लाइन है ये क्या कर रही है, इस एंगल को 1 और 3 के रेशियो में कट कर दे रही है। तो नाउ हम लोग इसको ऐसे लिखेंगे हमारे पास, या फिर आप लोग इस तरीके से लिख सकते हो कि लेट करके मान सकते हो, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि अगर 1 और 3 रेशियो दिया हुआ है तो उसको हम लोग फिर x मान करके सॉल्व करते हैं। तो पहले आप लोग इस तरीके से लिख लो कि नाउ हमारा जो एंगल DAB है उसका अगर रेशियो देखिए अपन इस वाले एंगल के साथ जिसका नाम BAC है, है ना, एंगल भी बना दो एंगल BAC, तो ये हमको 1:3 दिया हुआ है। तो हम लोग लेट करके लिखेंगे कि हमारा जो DAB है ना उसको हम लोग ले लेते हैं 1x, और जो हमारा दूसरा एंगल BAC जिसको 3 के रेशियो में दिया हुआ है उसको हम लोग ले लेते हैं 3x। इतना समझ में आ गया। तो अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों का तो हम लोग को पता ही है कि इन दोनों का जो सम है हमारे पास वही DAC है, है ना। ये जो DAC complete angle है ये इन दोनों का सम ही तो है। तो आप लोग चाहो तो एक बार इसको डिटेल में लिखना चाहो तो ऐसे लिख भी सकते हो कि DAB में अगर अपन प्लस करते हैं BAC तो दोनों का जो सम मिल करके निकल रहा है वही निकल रहा है DAC, यानी कि बड़ा वाला एंगल बन रहा है। ओके, तो अब इसका वैल्यू कितना भैया 1x है, इसका वैल्यू हमारे पास 3x है, इसका वैल्यू हमने 72 निकाल के रख लिया है, तो ये हो जाएगा हमारा 4x equal to 72, तो x equal to हो जाएगा 72 डिवाइड बाई में 4। सो हमारा x का जो वैल्यू होगा यहाँ से हो गया 4 1 जा 4, 3 आगे जाएगा तो 4 8 जा हमारे पास 32 हो जाएगा। x का वैल्यू हमारे पास 18 डिग्री निकल करके आ गया। तो हमारा जो छोटा वाला एंगल है ये वाला, ये 18 डिग्री का हो गया पहले तो, और अगर ये 18 डिग्री का है तो ये भी 18 डिग्री का हो जाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग बस इस छोटे वाले से मतलब रखते हैं। हम लोग लिखते हैं कि हमारा जो DAB angle है वो हमारा जो 1x था ये हमारा <clears throat> 1 multiply 18 यानी कि 18 डिग्री का हो गया। अब आप लोग यहाँ पर एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दो। देखो हमको कंप्लीट एंगल का वैल्यू पता ही है, ठीक है। अब हम लोग जानते हैं कि ये एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल है, हमने शुरू में ही देखा था। आप लोग इसको इक्वेशन नंबर 1 नाम दे दो और यहाँ पर लिखो कि फ्रॉम इक्वेशन 1, ये गले में खराश क्यों हो रही है, फ्रॉम इक्वेशन नंबर 1 हमारा जो DAB हमने अभी निकाला <clears throat> वो इक्वल था एंगल नंबर D के, तो दोनों जो होंगे वो 18 डिग्री के होंगे। अब नाउ हमारा अगर अपन ट्रायंगल में देखें, कौन से ट्रायंगल में, तो ट्रायंगल ACD में या फिर ADC जो हम लोग का बड़ा वाला ट्रायंगल, देखो ये ADC अगर ट्रायंगल का यूज़ करते हैं तो इसमें एंगल A जो ये कंप्लीट बना हुआ है जिसका नाम DAC हमने रखा है, उसमें एंगल C plus करेंगे और एंगल D plus करेंगे और ये X को प्लस करेंगे, तो इन तीनों का सम 180 होगा, वहाँ से X का वैल्यू निकल जाएगा। तो बस आप लोग फटाफट लिखते जाओ कि हमारा जो सबसे बड़ा एंगल है जिसका नाम हमने DAC रखा हुआ है उसमें प्लस करेंगे एंगल D को और उसमें प्लस करेंगे एंगल C जिसका नाम X है शॉर्टकट में, या फिर आप लोग एक बार एंगल C ही नाम लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो तीनों का जो सम होगा वो 180 डिग्री हो जाएगा, है ना। एंगल सम प्रॉपर्टी यहाँ पर भी लग गया है, एंगल सम लिख देता हूँ शॉर्टकट में।
इसका वैल्यू हमने निकाल ही लिया 72 डिग्री, प्लस में एंगल डी का वैल्यू हमने अभी देख ही लिया 18 डिग्री होगा। एंगल सी के बदले में एक्स लिखा हुआ है, वही हमको फाइंड करना है, इक्वल टू साइड में 180 हो जाएगा। इन दोनों को ऐड करेंगे तो हो जाएगा 80 और 190, 90 को उधर ट्रांसफर कर दो तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा 180 माइनस में 90, यानी कि जो एक्स का वैल्यू है वो हमारा 90 डिग्री है। बस खेल खत्म, राइट एंगल बनना था और इस राइट एंगल को फाइंड करने के लिए इतना तामझाम करना पड़ा। तो ये जो हमारा एंगल होगा वो 90 डिग्री का होगा। I hope आपको जो भी मैंने क्वेश्चन इस वाले वीडियो में कराए हैं अच्छे समझ में आ गए होंगे। कुछ भी डाउट होगा तो इंस्टाग्राम टेलीग्राम के थ्रू पूछिएगा। अगर अच्छे से चैप्टर समझ में नहीं आ रहे तो हमारा आप आरएम बैच ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें मैंने आपको सारे चैप्टर्स जो है ना एकदम न्यू पैटर्न के हिसाब से टेस्ट वगैरह सब वहाँ पर इंक्लूड है, वहाँ पर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। तो आरएम बैच भी आपको जरूर ज्वाइन कीजिएगा हमारे एप्लीकेशन में। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बच्चों, तब तक के लिए thank you for watching.